ये है Portulacaria Afra mini jade या Jade plant बोलते हैं ज़्यादातर लोग इसको। आज मैं अपने पाँच छः साल पुराने Jade plant से एक ट्री Bonsai तैयार करने वाली हूँ। उसी पर वीडियो है, केयर भी डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. कितने कितने खूबसूरत रूप दिए जा सकते हैं, अपने घर को सजाया जा सकता है। Jade plant की खूबसूरती हर प्लांटर में। ये है प्लांटर कवर, जींस के कपड़े से बनाया और एक छोटे से कप में मैंने देखिए एक टोपियारी मतलब राउंड शेप दिया और छोटू सा क्यूट सा इसमें किटी बैठी है शायद, और ये कितना प्यारा लग रहा है। तो इसको हर शेप में हम ढाल सकते हैं जैसा भी चाहें। कुछ कंडीशंस में इसको इंडोर पर चलाया जा सकता है बालकनी पर, लेकिन अगर देखा जाए तो ये टोटली सन लविंग प्लांट है और इसको तेज़ धूप में ही रहना अच्छा लगता है। ये जो आप एक प्लांटर देख रहे हैं ना, इसमें Jade plant लगा हुआ है। ये एक महीने के बाद मैं दिखा रही हूँ। इसकी रिपोर्टिंग मैंने आपके साथ एक महीने पहले शेयर की थी जून में। आज सत्ताईस जुलाई है, करीब चार जून को। तो फिर मैंने इसको रिपोर्ट करने के बाद, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी थी और इतना टेम्परेचर हाई था, तो मैंने इसको रिपोर्ट करने के बाद इंडोर पर रख दिया था, जहाँ की धूप नहीं आती, सिर्फ थोड़ी सी लाइट आती थी। टहनियाँ इसकी गौर से देखिए, तार से मैंने बांधा था, वायर से, लोहे का वायर है और दो टहनियों को जोड़कर ही मैंने बॉटल में लगाया था। उसमें ये तीन चार साल रहा। फिर मैंने उसको ट्रांसफ़र किया एक दूसरे कंटेनर में और जब इतना घना हो गया तब मैंने इसमें इसको ट्रांसफ़र किया। आज फिर मैं इसको एक रूप दूंगी तो एलोवेरा जेल में ले लेती हूँ, क्योंकि सीज़र को थोड़ा सा सैनिटाइज़ करना है, मतलब फंगीसाइड इसमें लगा दिया मैंने। अब ये एक सकलेंट होता है, बहुत कम पानी में रहता है, इसमें बहुत कम पानी दिया जाना चाहिए। इसकी पत्तियों में स्टोर रहता है क्योंकि पानी, तो इस बहुत कम पानी में चलता है, फंगस इसीलिए लग जाती है। कुछ मैंने बारिश से बचाकर भी इसको इंडोर पर रख दिया था, लेकिन फिर मुझे लगा कि इसको जो है मुझे सनलाइट में थोड़े दिन रख देना चाहिए, जब तक कि बारिश का पानी नहीं मिल रहा है इसको। थोड़ी देर मिलेगा, फिर मिट्टी गीली हो गई, फिर मैंने इसको फिर धूप में रखा। बस यही कर रही थी इतने दिन से, उठाकर कभी बारिश से हटाती हूँ, कभी धूप में रखती हूँ इसकी मिट्टी सूखने के लिए। तो ये उसी में पत्तियाँ सब झड़ गई।
तो अब मैंने सोचा कि चलिए पत्तियाँ तो झड़ी गई हैं, प्रूनिंग थोड़ा सा कर देते हैं। रिपोर्टिंग के बाद मैंने प्रूनिंग का सोचा था तो वो टाइम मुझे लग रहा है कि अब है। तो मुझे इसको ना, जैसे एक पेड़ होता है, कैनोपी तैयार करनी है, उसमें तीन तरफ या चार तरफ एक गुच्छा और एक बंच निकला होता है पत्तों का, तो वही मुझे इसमें शेप देना है। तो ये तो आप अपने प्लांट की पोजीशन देखकर ही कटिंग कर सकते हैं। तो मैंने कुछ टहनियों को अपने आइडिया से हटाया, इन्हें आप ग्रो कर लीजिए। एक छोटी सी टहनी, ये सारी टहनियाँ ये सब ग्रो हो जाती हैं, क्योंकि ये लीव से भी ग्रो होता है। इतनी सी एक जो एक इंच की कटिंग है ना, ऐसे मिट्टी में दबा दीजिए एक वेल ड्रेन सॉइल में, और बस ये लग जाएगी। तो इन सबको मैं लगा दूंगी, फेंकूंगी बिल्कुल नहीं। तो जैसे जैसे मुझे अच्छा लगा मैंने वहाँ से प्रूनिंग की और इतनी सारी टहनियों को हटाया। ये आपको ही दिमाग लगाना पड़ेगा कि आपके प्लांट की कंडीशन कैसी है। जिस तरीके का भी ये Bonsai बन जाए, ट्री बन जाए, लगता अच्छा है। बस इसका ये जो कोडेक्स है वो दो तीन इंच मैंने पत्तियों से खाली कर दिया है। ये बहुत जल्दी बरसात में ग्रो करता है, तो जहाँ जहाँ से प्रोन किया है उसमें छोटी छोटी पत्तियाँ निकलेंगी, फिर शुरू होगा पिंचिंग का काम। जितना कटिंग प्रूनिंग इसको मिलेगी ये उतना ही घना होता जाएगा। कुछ सालों तक तो कटिंग को लगा के छोड़ना पड़ता है ताकि ये जंगल की तरह बड़ा हो जाए। और फिर कभी-कभी गुड़ाई कर दीजिए, साल में दो बार फर्टिलाइज़र, नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र दे दीजिए, वर्मी कंपोस्ट दीजिए या खाद दीजिए। ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती, इच्छा है तो दे दीजिए। अब देखिए मैंने एक एलोवेरा की पत्ती ली और इसके जेल को पूरे जहाँ जहाँ से मैंने कटिंग की वहाँ लगा रही हूँ, ताकि वहाँ से कोई फंगस क्रिएट ना हो इस पर। और कुछ दिन मैं इसे बारिश से बचाकर ही रखूँगी और फिर उसके बाद किस तरह की कैनोपी या ट्री तैयार होता है आपके साथ शेयर करूँगी। इस वीडियो पर लाइक कीजिए। अल्लाह हाफिज़।